हलो एवरिवन आज मैं आपको पेपर में से कैसे पेपर बेग बनेगी वो बताऊंगी यहीं स्टाइल से आप न्यूस पेपर में से भी बना सकते हो मेरा नाम जिगना संड़ी है प्रम अभिकार अभी हम पेपर बेग बनाना स्टार्ट करेंगे यह पेपर लेंगे एक ब्रंग शिट या चाट शिट एक स्केल लेंगे स्केल लेके हम ड्रॉ करेंगे एक पूरी लाइन ऐसा है यह पूरी लाइन हम ड्रॉ करके इसको फोल्ड करेंगे वन स्केल जितना यह प्रेस कर दिया हमने अभी इधर से ऐसे फोल्ड करेंगे प्रोपर नाप लेंके यह हम इधर से प्रेस कर देंगे इधर का नाप है टू फिंगर्स टू फिंगर्स की जगा रखके हमको इधर प्रेस देते ना है अभी यह फोल्ड देने के बाद इधर से भी एक फोल्ड देंगे ऐसे फाविकॉल लेंगे और यह जगा पे फाविकॉल लगा देंगे यह हमने फाविकॉल लगा दिया यह उपर से जो हमने फोल्ड दिया था वो उपर की साइड रखेंगे क्यूंकि इधर हम हॉल करके ध्रेट डालेंगे तो फट के बाहर ना आ जाए तो यह जगा उपर रखेंगे और यह पोशन नीचे रखेंगे जो फोल्ड नहीं दिया था हमने अब इसको भी हम ऐसे टू फिंगर्स रखके ऐसे फोल्ड देंगे इसको खोलेंगे ऐसे और एक फोल्ड देंगे और इधा से भी एक और फोल्ड देंगे अभी नीचे की साइड से और एक फोल्ड आएगा और उपर जो पोशन बचा है उसको हम ऐसे स्टिक कर देंगे आप सेम स्टाइल से न्यूस पेपर में बना सकते हो यह फोल्ड दे दिया और स्केल से पूरा अच्छे से प्रैस कर देंगे अभी यह जो आपको दिख रहा है यह जगा से हम अगें एक फोल्ड देंगे क्योंकि हम बॉक्स बैग बना रहे हैं अगर सिंपल बैग बना रहे है तो यह बैग हमारी बन गई है पर हम बॉक्स बैग बना रहे हैं तो यह स्केल ऐसे रखके हम सीधा फोल्ड कर देंगे यह मैंने आगे किया अभी सेम वही जगा से हम पिछे की साइड में फोल्ड देंगे इसको फोल्ड देंगे अभी सेम दूसरी साइड करेंगे यह वन स्केल यह जो पॉर्शन आया है इता से हम वन स्केल जितना नाप रखके फोल्ड करेंगे और पीछे की साइड सेम फोल कर देंगे, अगें खोल देना है, अभी धीरे धीरे जो जो कॉर्नर से उसमें फोड़ा हलका सा प्रेस करके उसको खोल देना है इधर भी सेम खोलेंगे, ऐसे करके भी आपका बैग रेड़ी हो गया, अभी हम इसमें पंचीन करेंगे, प्रॉप पर जगा छोड़के, उपर और नीचे, अभी ये साटिन रिबिन लेनी है, आप और भी कोई भी फ्रेड ले सकते हो, ऐसे उपर की साइड से हम अंदर डालेंगे, ऐसे आएगा पूरा, और इधर एक नॉट लगा देंगे, दूसरी साइड से हम खरेंगे, अपर की साइड से, करके दूसरी साइड से अर्ड़ कोईना लेगे, तो करके लेगे ले लेंगे, अपर की साइड लेकीशन रिश्टाब से अंदर लेंजे है, यह आपका पेपर बेग घड़ी हो गया मॉक्स पेपर बेग है यह अभी हम इस पर थोड़ा डेकरेशिन भी कर सकते है अच्छा सा डेकरेटिव यह रेड़ी कुछ लगाओ यह तो सिक्वेंस लगा दो यह हमारा पापकाइड रेड़ी है आज से हम यह रिसाइब करेंगे कि हम प्लास्टिक नहीं यूज़ करेंगे